नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि fixed deposit scheme post office सहित देश के इन चार बैंक में एक लाख की FD पर मोटा पैसा मिलेगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। वर्तमान समय में यदि आपके पास पचास हजार, एक लाख रुपए या इससे ज्यादा की राशि है तो पोस्ट ऑफिस समेत भारत के चार प्रमुख बैंकों में एक लाख रुपए या उससे अधिक की Fixed Deposit पर सात दशमलव पाँच परसेंट की दर से सुरक्षित निवेश कर सकते हैं। हाँ, इन चार बैंकों में निवेश पर एक सौ परसेंट निश्चित रिटर्न मिलता है। 2024 में पोस्ट ऑफिस सहित कई बैंकों में Fixed Deposit के अलावा विभिन्न अन्य जमा योजनाएं भी संचालित हो रही हैं, जहां आप मासिक आधार पर धन जमा कर सकते हैं। Fixed Deposit योजना, जो 100% गारंटीड रिटर्न के साथ निश्चित ब्याज दर प्रदान करती है, भारत की सबसे लोकप्रिय योजनाओं में से एक है। पोस्ट ऑफिस के साथ साथ sbi की FD स्कीम पर भी अधिकतम सात दशमलव पाँच परसेंट तक की ब्याज दर प्रदान की जाती है। इस प्रकार यदि आपके पास पचास हजार, एक लाख रुपए या इससे अधिक की राशि है, तो आइए जानें इन चार बैंकों की FD स्कीम में एक लाख निवेश करने पर कितनी राशि मिलेगी। साथ ही हम आपको इसकी गणना भी समझाएंगे। Post office fixed deposit scheme. यदि आपके पास एक लाख रुपए या उससे अधिक की राशि है, तो एक उत्कृष्ट विकल्प है पोस्ट ऑफिस की Fixed Deposit योजना, जहां पाँच वर्षों के निवेश पर आपको सात दशमलव पाँच परसेंट की दर से ब्याज प्राप्त होता है। पोस्ट ऑफिस की इस योजना में आपको अन्य सुविधाएं भी मिलती हैं, जैसे कि आप एकल खाता, संयुक्त खाता या तीन व्यक्तियों के साथ संयुक्त खाता खोलकर निवेश कर सकते हैं। पोस्ट ऑफिस में Fixed Deposit करवाना लाभदायक है क्योंकि पोस्ट ऑफिस की FD में निवेश पूरी तरह से जोखिम मुक्त होता है और आपको गारंटीड ब्याज प्राप्त होता है। आपको जानकारी दे दें कि पोस्ट ऑफिस की Fixed Deposit योजना में एक लाख रुपए की FD पर आपको चवालीस हजार नौ सौ पचानवे रुपए का ब्याज मिलता है और परिपक्वता राशि के रूप में एक लाख चवालीस हजार नौ सौ पचानवे रुपए प्राप्त होते हैं। Punjab National Bank FD scheme. Punjab National Bank PNB विभिन्न प्रकार की जमा योजनाएं और Fixed Deposit schemes प्रदान करता है, जिन पर आकर्षक ब्याज दरें प्राप्त होती हैं। यह बैंक अपनी पुरानी प्रतिष्ठा और ग्राहकों के अटूट विश्वास के लिए जाना जाता है। यदि आप 2024 में अपनी कमाई को एक विश्वसनीय FD स्कीम में निवेश करने की सोच रहे हैं, तो pnb आपको 400 दिनों की विशेष FD पर सात दशमलव दो पाँच परसेंट का ब्याज दर प्रदान करता है।
इस हिसाब से 400 दिनों की pnb FD स्कीम में एक लाख रुपए का निवेश करने पर आपकी कुल राशि एक लाख आठ हजार छह सौ तिरासी रुपए हो जाएगी, अर्थात आपको आठ हजार छह सौ तिरासी रुपए का शुद्ध लाभ ब्याज से प्राप्त होगा। pnb की इस FD स्कीम में आप 400 दिनों से लेकर अधिक समयावधि के लिए भी निवेश कर सकते हैं, जैसे एक वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष, पाँच वर्ष या दस वर्ष तक के लिए Fixed Deposit करवा सकते हैं। भारतीय स्टेट बैंक की FD स्कीम। वर्तमान समय में sbi द्वारा प्रस्तुत FD स्कीम ग्राहकों के बीच काफी लोकप्रिय हो रही है, जहां sbi ने 444 दिनों की अमृत कलश स्कीम के तहत सात दशमलव एक परसेंट की ब्याज दर प्रदान की जा रही है। इस प्रकार यदि आप sbi की अमृत कलश स्कीम में 444 दिनों के लिए एक लाख रुपए की FD कराते हैं तो 444 दिनों की समाप्ति पर आपको एक लाख आठ हजार आठ सौ सड़सठ रुपये प्राप्त होंगे। हालांकि आपको यह भी जानना चाहिए कि sbi की FD स्कीम 444 दिनों से लेकर 10 साल तक के विकल्पों के साथ उपलब्ध है, जिसमें आप अपनी पसंद के अनुसार अवधि चुन सकते हैं। sbi में सामान्य नागरिकों की तुलना में वरिष्ठ नागरिकों को FD स्कीम पर अधिक ब्याज दर मिलती है, जबकि पोस्ट ऑफिस में सभी के लिए ब्याज दर समान रहती है। Bank of Baroda FD scheme. Bank of Baroda अपने ग्राहकों को आकर्षक ब्याज दरों के साथ गारंटीड रिटर्न की सुविधा प्रदान कर रहा है। Bank of Baroda Tiranga deposit scheme, जो तीन सौ निन्यानवे दिनों के लिए है, में यदि आप एक लाख रुपए जमा करते हैं तो आपको सात दशमलव एक पाँच प्रतिशत की दर से ब्याज प्राप्त होगा। इस प्रकार 2024 में एक लाख रुपए जमा करने पर आपको कुल एक लाख आठ हजार पाँच सौ साठ रुपए प्राप्त होंगे। हाँ, मात्र तीन सौ निन्यानवे दिनों की इस FD पर आप आठ हजार पाँच सौ साठ रुपए का लाभ कमा सकते हैं। वहीं तीन सौ निन्यानवे दिनों से अधिक की अवधि, जैसे पाँच साल के लिए निवेश करने पर आप एक लाख रुपए की FD पर पैंतालीस हजार रुपए से अधिक का लाभ अर्जित कर सकते हैं। HDFC bank fixed deposit scheme. HDFC bank सभी भारतीय नागरिकों के लिए उत्कृष्ट ब्याज दरों का विशेष प्रस्ताव लेकर आया है। बता दें कि HDFC bank 18 से 21 महीनों के Fixed Deposit पर सात दशमलव दो पाँच प्रतिशत ब्याज दर प्रदान कर रहा है। इस प्रकार अगर आप HDFC bank में एक लाख रुपए का Fixed Deposit कराते हैं तो आपको लगभग एक लाख चौदह हजार रुपए का रिटर्न प्राप्त होगा। लंबी अवधि के लिए HDFC bank में Fixed Deposit करवाने पर आपको और भी ज्यादा रिटर्न मिलने की संभावना है।
यह थी आज की कंप्लीट वीडियो। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक शेयर ज़रूर करें और SK Education चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि जब भी कोई इस तरह का नया वीडियो अपलोड किया जाए तो आपको तुरंत सूचना प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।